नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Pathfinder Study Point में। तो जीके की 20 क्वेश्चन सीरीज में ये तीसरा वीडियो है जिसमें आज हम लोग महत्वपूर्ण 20 क्वेश्चंस और उनके एक्सप्लेनेशंस देखेंगे और आप इसको क्विज के फॉर्म में हल कर सकते हैं, क्योंकि मैं थोड़ी देर वेट करूंगा जिससे जो है आप जो है उसका आंसर लिख सकें या कमेंट कर सकें। जो लोग लाइव हैं वो लोग कमेंट कर सकते हैं, जो लोग लाइव के बाद देख रहे हैं वो चाहें तो नोटबुक पे जो है वन टू ट्वेंटी सीरियल तक डाल कर जो है और अपने उत्तर लिखते जाएं, बाद में कमेंट में जो है बताएं कि उन्होंने कितने प्रश्न जो है सही किए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? यानी यहाँ पर जो है कई सारी विभूतियाँ दी हैं और वो किस जो है कला से संबंधित रहे हैं उनके बारे में बताना है। अमीर खुसरो सरोद वादन, भीमसेन जोशी गायन, उत्पल दत्त फिल्म और शंभू महाराज कथक। तो जैसा कि आप जानते हैं कि शंभू महाराज का संबंध किससे है? कथक से है। उत्पल दत्त जो है ये फिल्म के हैं, इनसे रिलेटेड हैं। भीमसेन जोशी जो है राग मल्हार और गायन से संबंधित हैं। अमीर खुसरो का जो है सरोद वादन से कोई संबंध नहीं है, बल्कि ये क्या थे, इनका जो है सितार वादन से संबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का प्राविधान है, यानी तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति कहाँ की जा सकती है? सर्वोच्च न्यायालय में या उच्च न्यायालय में या जनपद और सेशन कोर्ट जो होती है इसको हम सत्र न्यायालय कहते हैं, या सभी कोर्टों में जो है तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की जा सकती है। तो भारतीय संविधान के अनुसार तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति केवल सर्वोच्च न्यायालय में की जाती है। उच्चतम न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति अनुच्छेद 127, ये जरूर याद रखिएगा, कभी-कभी सीधे-सीधे आर्टिकल भी पूछ लेते हैं। अनुच्छेद 127 के अधीन राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से मुख्य न्यायाधीश द्वारा की जाती है। तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति केवल उच्चतम न्यायालय में होती है, उच्च न्यायालय में बिल्कुल भी नहीं की जा सकती। तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति तब की जाती है जब उच्चतम न्यायालय के सत्र को चालू रखने के लिए जो वांछित कोरम है या गणपूर्ति है वो पूरी ना हो। तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति का जो प्राविधान लिया गया है भारतीय संविधान में, ये फ्रांस के संविधान से प्रेरित है। तो तीनों ही जो है फैक्ट अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर तथा गांधी सागर ये जलाशय हैं, इनका निर्माण किस नदी पर किया गया है? आसान है, आपने पढ़ा भी होगा। तो आपको बताना है कि घाघरा, चंबल, कोसी या यमुना में से किन पर जो है जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर या गांधी सागर जलाशयों का निर्माण किया गया है। तो इनमें से चंबल नदी पर जवाहर सागर, राणा प्रताप सागर और गांधी सागर जलाशयों का जो है निर्माण किया गया है। यमुना की सहायक चंबल नदी के जल का उपयोग करने के लिए मध्य प्रदेश व राजस्थान में यह परियोजना संयुक्त रूप से बनाई गई है। इस परियोजना के अंतर्गत मध्य प्रदेश में गांधी सागर स्थान भी जरूरी है, आपको पता होना चाहिए। मध्य प्रदेश में गांधी सागर बांध या जलाशय है, राजस्थान में राणा प्रताप सागर और जवाहर सागर बांध जो है ये भी कोटा या बैराज जो है ये कोटा में बनाया गया है। कोसी परियोजना बिहार राज्य में नेपाल के सहयोग से पूरी गई की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम ये किस वर्ष पारित किया गया था? असंगठित श्रमिक सामाजिक सुरक्षा अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? तो ये वर्ष 2008 में पारित किया गया था। असंगठित क्षेत्र के कामगारों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के संबंध में सरकार ने असंगठित कामगार सुरक्षा अधिनियम 2008 पारित किया। असंगठित क्षेत्र से तात्पर्य उन श्रमिकों से है जो रोजगार के अस्थायी स्वरूप, अज्ञानता व निरक्षरता, छोटे व बिखरे प्रतिष्ठानों आदि के कारण अपने साझा हितों के लिए स्वयं को संगठित नहीं कर पाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ एनालिडा। जूलॉजी में आपने पढ़ा होगा कि एनालिडा एक संघ होता है, तो इस जगत का कौन सा प्राणी है या जीव है ये आपको इनमें से बताना है। एस्करिस, तिलचट्टा, मक्खी और केचुआ, इन चारों में से कौन जो है एनालिडा संघ का प्राणी है? तो एनालिडा संघ का जो सबसे फेमस उदाहरण है वो कौन सा है? केचुआ, क्योंकि इसमें जो है शरीर खंडयुक्त होता है, इसकी प्रमुख विशेषता है इस संघ की। एनालिडा के जंतु लंबे, बेलनाकार, द्विपार्श्व सममिति और त्रिस्तरीय होते हैं, जैसे कि जोंक, केचुआ और नेरीस, ये इसके प्रमुख उदाहरण है। तिलचट्टा जो है कीट वर्ग में आता है, यानी ये इंसेक्ट है, जिसमें एक जोड़ी संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं। एनालिडा शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? लैमार्क के द्वारा। इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। इस संघ के अंतर्गत खंडयुक्त जंतु रखे गए हैं। एनालिडा दो ग्रीक शब्दों एनुलस और जिसका मतलब होता है रिंग, और एडियोस यानी फॉर्म से मिलकर बना है, यानी जो है रिंग लाइक जो है जिसका शरीर हो, उनको जो है एनालिडा संघ में उन प्राणियों को रखा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, उपन्यास गोरा के लेखक कौन है? तो गोरा एक बहुत ही प्रसिद्ध कृति है, किसकी? इनमें से आपको बताना है मुंशी प्रेमचंद, रविन्द्रनाथ टैगोर, बंकिम चंद्र चटर्जी या शरद। तो इनमें से रविन्द्रनाथ टैगोर की जो है गोरा बहुत ही फेमस जो है उपन्यास है। कई बार ये क्वेश्चन विभिन्न एग्जाम से पूछा जा चुका है। स्मैश शब्द एक ये खेल से संबंधित शब्द है। स्मैश शब्द का प्रयोग इनमें से किस खेल में किया जाता है? तो स्मैश का जो है संबंध किससे है? लॉन टेनिस से संबंध है स्मैश का। स्मैश लॉन टेनिस से जुड़ा एक शब्द है। स्मैश वह शॉट होता है जो हिटर द्वारा सिर के ऊपर से सर्विस के रूप में मारा जाता है। अब आपके सामने मैं जो है पूरी कई सारी जो खेल हैं उनके जो है जो प्रयुक्त शब्द होते हैं उनकी जो शब्दावली है वो मैं रख रहा हूँ, आप इसको जो है पाउस करके पढ़ सकते हैं। जैसे बैडमिंटन से संबंधित जो शब्दावली है, बास्केटबॉल, बेसबॉल से संबंधित, बॉक्सिंग से संबंधित, शतरंज, क्रिकेट, क्रिकेट में तो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है गुगली और ये सब जो है कई बार पूछा जा चुका है।
फुटबॉल, जिम्नास्टिक, हॉकी, घुड़दौड़, टेनिस, लॉन टेनिस। तो आप जो है इस वीडियो को पाउस करके यहाँ पर जो है जहाँ पर भी आपको पढ़ना हो आप उसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, महापरिनिर्वाण मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो आप जानते हैं ये बौद्ध धर्म से संबंधित, भगवान बुद्ध से संबंधित जो है मंदिर है। और ये जो चारों स्थल दिए गए हैं ये कंफ्यूज करने के लिए जो है चारों ही जो है बौद्ध धर्म के इस प्रसिद्ध स्थलों के नाम दिए हुए हैं। तो इनमें से आपको बताना है कि कौन कहाँ पर ये स्थित है। तो महापरिनिर्वाण मंदिर का कहाँ पर स्थित है? कुशीनगर में। कुशीनगर गोरखपुर से लगभग 45 किलोमीटर पूर्व, राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या 28 पर वर्तमान कसया नगर के पास महापरिनिर्वाण मंदिर स्थित है। महाजनपद काल में कुशीनगर मल्ल गणराज्य की राजधानी थी। बुद्ध का महापरिनिर्वाण जो कि चार सौ तिरासी ईसा पूर्व माना जाता है, इसी स्थान पर हुआ था, इसीलिए इस मंदिर को महापरिनिर्वाण मंदिर का नाम दिया गया है। उत्तर प्रदेश के कुशीनगर में स्थित महापरिनिर्वाण मंदिर पूरी दुनिया में बौद्ध धर्म की सबसे पवित्र मंदिरों में से एक माना जाता है। इस मंदिर में भगवान बुद्ध की 6.1 मीटर ऊंची मूर्ति लेटी हुई मुद्रा में रखी हुई है। यह मूर्ति उस काल को दर्शाती है जब 80 वर्ष की आयु में भगवान बुद्ध ने अपने पार्थिव शरीर को छोड़ दिया था और सदा सदा के लिए जन्म और मृत्यु के बंधन से मुक्त हो गए थे, यानी उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हुई थी। इसी घटना को महापरिनिर्वाण कहा जाता है बौद्ध धर्म में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला यानी साउथेस्ट जो है, जो डिस्ट्रिक्ट है, इनमें से कौन सा है उत्तर प्रदेश का? तो सबसे दक्षिणी जिला उत्तर प्रदेश का कौन सा है? सोनभद्र। उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला सोनभद्र है। सबसे उत्तरी जिला पूछ लिया जाए तो सहारनपुर, सबसे पश्चिमी जिला शामली और सबसे पूर्वी जिला बलिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमेलन करना है हमको जो है क्षेत्र और उनके संबंधित व्यक्तियों को आपस में मिलान करना है। तो एक एक करके हम देखते हैं। हिंदी साहित्य से संबंधित कौन है? रसखान। उर्दू से संबंधित कौन है? ज्ञानचंद जैन। संगीत एवं नृत्य कला से संबंधित है सरिता देवी और चित्रकला से संबंधित है सतीश चंद्र। इस तरह से इसका ए ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। तो एक बार फिर से देख लीजिए, हिंदी साहित्य से संबंधित है रसखान, उर्दू से ज्ञानचंद जैन, संगीत एवं नृत्य से सरिता देवी और चित्रकला से सतीश चंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से उत्तर प्रदेश के किस भारोत्तोलक ने राष्ट्रमंडल खेल 2018 में स्वर्ण पदक प्राप्त किया है?
तो इसमें से स्वर्ण पदक विजेता जो उत्तर प्रदेश से संबंधित हैं वो कौन है, ये हमको इस क्वेश्चन में बताना है। तो पूनम यादव ने, जो कि उत्तर प्रदेश की प्लेयर हैं, इन्होंने भारोत्तोलक में राष्ट्रमंडल खेल 2018 में स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। उत्तर प्रदेश के वाराणसी के डंडूपुर गांव की रहने वाली पूनम यादव ने राष्ट्रमंडल खेल 2018 में 69 केजी वर्ग में स्वर्ण पदक जीता था। ऑस्ट्रेलिया के गोल्ड कोस्ट में उसने 222 किलोग्राम का वजन उठाकर व्यक्तिगत स्पर्धा में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया और इंग्लैंड की सारा डेविस को पीछे छोड़ दिया। इन्होंने एक और उपलब्धि पहले भी हासिल की है, वह 2014 के जो ग्लासगो गेम्स हुए थे उसमें तिरसठ किलो वर्ग में कांस्य पदक जीता था। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर यानी किस जिले में हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त का जन्म उत्तर प्रदेश के झांसी डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। 1886 में उत्तर प्रदेश के झांसी के चिरगांव में पैदा हुए मैथिली शरण गुप्त का जन्म गहोई समुदाय के कंकाने कुल में हुआ था। उन्हें खड़ी बोली कविता के अग्रदूतों में से माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 19वीं शताब्दी के नव हिंदू जागरण का संस्थापक इनमें से किसी कहा जाता है? तो ये सभी जो है महान समाज सुधारकों के नाम दिए हैं आपके सामने से। इनमें से 19वीं शताब्दी के नव हिंदू जागरण का संस्थापक स्वामी विवेकानंद जी को माना जाता है। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल पढ़ेंगे। 19वीं शताब्दी के नव हिंदू जागरण का संस्थापक स्वामी विवेकानंद को कहा जाता है और भारत के पुनर्जागरण तथा समाज सुधार में योगदान के कारण इन्हें सुभाष चंद्र बोस ने राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता भी कहा है। ये क्वेश्चन जो है पीसीएस में पूछा जा चुका है और इनको तूफानी हिंदू भी कहा जाता है। 30 वर्ष की आयु में स्वामी विवेकानंद ने शिकागो अमेरिका के विश्व धर्म सम्मेलन में हिंदू धर्म का प्रतिनिधित्व किया और उसे सार्वभौमिक पहचान दिलाई। 3 वर्ष वे अमेरिका में रहे। वहां के लोगों को भारतीय तत्वज्ञान की अद्भुत ज्योति प्रदान की। उनकी वक्तव्य शैली और ज्ञान को देखते हुए वहां की मीडिया ने उन्हें साइक्लोनिक हिंदू, जिसको यहाँ पर तूफानी हिंदू हिंदी में लिखा है, तो ये वहाँ की मीडिया का नाम दिया हुआ था साइक्लोनिक हिंदू। गुरु रविन्द्रनाथ ठाकुर ने भी एक बार कहा था, यदि आप भारत को जानना चाहते हैं तो विवेकानंद को पढ़िए, उनमें आप सब कुछ सकारात्मक ही पाएंगे, नकारात्मक कुछ भी नहीं। तो इस तरह के कोट्स भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं कि किसने कहा था, किसके बारे में कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नर्मदा घाटी में कौन सी संस्कृति विकसित हुई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एंशिएंट हिस्ट्री से। तो नर्मदा घाटी में मालवा संस्कृति जो है विकसित हुई थी। अब जितनी भी संस्कृतियां इसमें दी हैं इनके बारे में थोड़ा-थोड़ा डिटेल हम जानते हैं क्योंकि ये जरूरी है।
मालवा संस्कृति नर्मदा घाटी में विकसित हुई। यह ताम्र पाषाणिक संस्कृति है। कभी-कभी यह भी पूछ लिया जाता है कि ये किस साल से संबंधित है, तो ये ताम्र पाषाण काल की संस्कृति है। पश्चिम मध्य प्रदेश के मालवा संस्कृति का विकास हुआ था। इससे पूर्व कथा कायथा संस्कृति का भी विकास हो चुका था। इसका काल 2000 ईसा पूर्व से 1800 ईसा पूर्व था, जबकि मालवा संस्कृति का काल क्या था? 1700 से 1200 ईसा पूर्व। मालवा संस्कृति का मूल क्षेत्र मालवा, कायथा व एरण है। मालवा संस्कृति अपने मृद भांडों की उत्कृष्टता के लिए जानी जाती है। आगे मालवा संस्कृति का प्रसार महाराष्ट्र क्षेत्र में भी हुआ। इस संस्कृति की विशेषता यहाँ के बर्तनों के बनावट में अनघड़पन है, लेकिन उन पर मोटा लेप लगाकर लाल या लाल काले रंग में डिजाइन उस पर बनाए जाते थे। आहार नामक ताम्रपाषाणकालिक संस्कृति का विकास कहाँ पर हुआ? राजस्थान में। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। इस संस्कृति के लोग काले लाल रंग के बर्तन बनाते थे जो सफेद डिजाइनों से सजे होते थे। जोरवे के बारे में जानते हैं। जोरवे ताम्रपाषाणिक संस्कृति महाराष्ट्र क्षेत्र में विकसित हुई थी। यहाँ के बर्तन परंपरा में लाल रंग पर काले रंग की चित्रकारी होती थी, लेकिन उन पर सतह जो है धुंधली या खुरदरी होती थी। तो और अधिक आप जोरवे संस्कृति के बारे में पढ़ना चाहते हैं तो इसको जो है पाउस करके आप पढ़ सकते हैं। और आहार या बनास संस्कृति, जिसके बारे में मैंने बताया कि ये राजस्थान में फली फूली थी, तो इसके बारे में भी आप पूरा डिटेल जो है वीडियो को पाउस करके पढ़ सकते हैं। आगे देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। पंचायत चुनाव में अनुसूचित जातियों के लिए पदों का आरक्षण किस राज्य में लागू नहीं होता है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार जो है पॉलिटी सेगमेंट में पूछा जा चुका है। तो अरुणाचल प्रदेश में पंचायत चुनाव में अनुसूचित जातियों का आरक्षण लागू नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि यहाँ पर अनुसूचित जातियाँ है ही नहीं, यहाँ पर नोटिफाइड अनुसूचित जातियाँ नहीं पाई जाती हैं। तिरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2000 द्वारा यह प्राविधान किया गया कि अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण संबंधी प्राविधान अरुणाचल प्रदेश में लागू नहीं होगा, क्योंकि अरुणाचल प्रदेश में अनुसूचित जातियाँ नहीं निवास करती हैं। ग्रैंड कैनियन, काफ़ी आप लोग जो है इसके बारे में सुनते रहते होंगे, ये किस नदी पर बना हुआ है? ग्रैंड कैनियन कहाँ पर स्थित है? तो ग्रैंड कैनियन जो है कोलोराडो नदी पर स्थित है। ग्रैंड कैनियन संयुक्त राज्य अमेरिका में कोलोराडो नदी पर स्थित है। यह कैनियन लगभग 480 किलोमीटर लंबी और 1828 मीटर गहरी तथा 6 से 16 किलोमीटर चौड़ी है। कोलोराडो नदी अमेरिका के पश्चिम राज्य कैलिफोर्निया में प्रवाहित होती है तथा मैक्सिको से होते हुए कैलिफोर्निया की खाड़ी में, जो कि प्रशांत महासागर का हिस्सा है, यानी फाइनली जो है प्रशांत महासागर में गिर जाती है। तो ये भी पूछा जा सकता है कि कोलोराडो नदी का मुहाना कहाँ पर है, तो आपको बताना होगा कि कोलोराडो नदी प्रशांत महासागर में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिष्ट धारा यानी डायरेक्ट करंट जिसे हम कहते हैं और प्रत्यावर्ती धारा जिसको हम जो है एसी या एक्स, तो दिष्ट धारा और प्रत्यावर्ती धारा के बीच में जो अंतर है उसके बारे में दो कथन दिए हैं, वो कथन हमको जो है सही है या गलत है ये बताना है। दिष्ट धारा यानी डायरेक्ट करंट एक निश्चित काल अंतराल पर अप, के पश्चात अपनी दिशा उत्क्रमित करती रहती है और प्रत्यावर्ती धारा यानी एसी धारा सदैव एक ही दिशा में प्रवाहित होती है। तो दोनों ही कथन पूरी तरह से गलत हैं। यहाँ पर दिष्ट धारा के बारे में ये सही होना चाहिए, यानी दिष्ट धारा सदैव एक ही दिशा में प्रवाहित होती है और प्रत्यावर्ती धारा जो होती है एक निश्चित काल अंतराल में के पश्चात अपनी दिशा में उत्क्रमित होती रहती है। तो इस तरह से उसका ऑप्शन जो है क्या करेक्ट हो गया, डी करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कंप्यूटर क्या कहलाता है जो कंप्यूटर में आपके द्वारा किए गए कार्य को प्रत्येक क्षण रिकॉर्ड करता है, यानी रियल टाइम जो है वो डेटा को स्टोर करता है, मेमोरी जो है स्टोर करता है। तो इस तरह के कंप्यूटर को क्या कहा जाता है, की लॉगर कंप्यूटर कहा जाता है। की लॉगर कंप्यूटर कंप्यूटर में आपके द्वारा किए गए कार्य को प्रत्येक क्षण रिकॉर्ड करता है। निम्नलिखित में से किस अधिकारी ने महानिदेशक एयर के रूप में कार्यभार संभाला है हाल ही में? तो ये करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। तो air marshal Amit Dev, fourth option जो आपके सामने है, इन्होंने हाल ही में महानिदेशक एयर, जिसको ओपीएस भी कहा जाता है, का पद संभाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सुर्खियों में रहा ईएलए क्या है? तो ईएलए जो है इनमें से आपको बताना है कि क्या है। तो ईएलए क्या है? एसबीआई कार्ड का कृत्रिम आधारित, कृत्रिम बुद्धि आधारित इलेक्ट्रॉनिक आभासी सहायक है, यानी जो है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे जो है कार्य करने वाला जो है एक आभासी सहायक है। देश का दूसरे सबसे बड़ा क्रेडिट कार्ड जारी करता एसबीआई ने 4 जुलाई 2018 को कृत्रिम बुद्धिमत्ता संचालित इलेक्ट्रॉनिक आभासी सहायक ईएलए को लॉन्च किया है। तो दोस्तों आज के इस सेगमेंट में इतना ही, फिर अगली कड़ी में मिलते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।